दोसो अट वचल में आप सभी का तैदल से सुभागत करता हूँ दोसो आज की इस वीडियो के अंदर जो है एक ऐसी यूनिक और खुफिया सेटिंग के बारे बताऊंगा और दोसो ये जो सेटिंग है अपनी आप में काफी यूनिक है क्योंकि इस सेटिंग को आप साथ बर द बाती हो ना तो साथ ऐसे खुफिया राज इस सेटिंग के अंदर छुपा हुआ है जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे ना आपने कभी जिंदिगी में जानने की कोसिस क्या होगा कि एंडुराइट फोन के अंदर ऐसा भी सेटिंग हो सकता है क्योंकि दोसो ये जो से सेटिंग है इस सेटिंग से आप किसी का भी खुल सकते ऐसा भी सेटिंग मिल जागा इस सेटिंग के अंदर जो आप सात बर दवाने के बाद आपको मिलेगा अगर आप जानना चाहते कि ऐसी कौन से सेटिंग और ये सेटिंग आपकी फोन के अंदर का मिलेगा साड़ा एक ऐसी magic होगा जो चानने के बाद चौक जाएंगे सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके ज़रू सपोर्ट करना चलिए को सब्सक्राब करके बेल पर किलिकर को और पर पेस कर देना इस वीडियो को शायर करना तो यह जो सर्च बार है ना तो यहां पर अब लेग सकते हैं लेकिन आपको उपचर में मिल जाएगा उप़ोर्ट फोन सेटिंग के उनदर जाना होगा और जैसे जाने के बाद आपको क्याकरना होगा यहां पर एक नया सेटिंग दिखने को मिल जाएगा यह Le nearby नामें डॉबल प्रॉप्जन के बार में सभी को पता है लेकिन इसके अंदर जो सेटिंग है इसके अंदर जो खूफिया राज इसके अंदर छुपा हुआ है जो नए-ने फीचर छुपा हुआ है उसके बारे में आप लोग नहीं जानते होंगे तो यह double put option आपको कहां पर मिलेगा जो काफी ज़़ादा उठा सकते हैं तो सबसे पहले यहां पे आपको सेटिंग की बात करो तो नीचे जाएंगे के ना एक सेटिंग मिलेगा यहां पे जो बहुत ही कमाल का सेटिंग है और इस सेटिंग से जो आप किसी का भी पूल खोल सकते हैं जैसी कि यहां पर रिस्टेक्टिक दिया पर SMS and call log access होगा यानि कि दोस्तों इस सेटिंग को on कर देती हो ना इस सेटिंग को on करने से यह फायदा होता है कि आपको पता हो कि कैसारे website से आप अप्लीकेशन इस्टॉल करते हैं और कुछ ऐसे अप्लीकेशन होते हैं जो आपका message का permission लेता है call log जिससे आप call पर बाते करते हैं वो history होता है उसका भी permission लेता तो वो क्या होता है कि चोड़ी कर सकता आपका data चोड़ी भी कर सकता आपका text message को rate भी कर सकता है लेकिन यह restricted mood होए ना इस setting को on कर देते हैं तो जितना भी permission देंगे ना तो permission दे सकते हैं लेकिन वो पढ़ने की कोसिस करेगा text message को पढ़ने की कोसिस करेगा या call history चोड़ी करने की कोसिस करेगा तो mobile का जो system है restricted कर देगा उसको allowed नहीं करेगा उसको वहाँ पर रोक लगा देगा कि ऐसा permission आपको नहीं है यह setting को on कर देते तो जियां तो यह मुझे काफी कमाल का setting लगा जो आप इसे use कर सक देता ना तो आपके mobile के अंदर जो network है और wifi है बिलकुल full हो जाता है जो काफी कमाल का होता है अगर आप अपने friend को प्राइंग करना चाहते बैटरी भी full हो जाता है तो आप अपने friend को कर सकते demo mode चालू करके जियां उसको बोल सकते कि मेरे mobile के अंदर 10% battery है क्या मैं उसे चि परदस खूफिया सेटिंग है अगर दूसरों आप अपने mobile के अंदर गेम खेलते चाहे PUBG हो चाहे फ्री फार हो चाहे कोई भी other game खेलते है और अपने मतले कि उस game का graphic को और भी increase करना चाहते है उसका जो performance को और भी better करना चाहते है लाग होता आपके mobile के अंदर तो mobile के अंद आप मतले कि जो भी game use करते हैं उस game को select करना होगा जैसी कि for example यहाँ पर ले लेता हूं जैसी कि MIUI store होना इस पर click कर देता हूं तो यहाँ पर देख से चौठा नमर का setting के बारे में जो काफी useful setting है और इस setting के अंदर छुपा हुआ है तो आपको क्या करना होगा नीचे जाना होगा ठीक है और चौठा नमर का setting जानने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको windows animation skill टासल इंद में इस skill और यहाँ पर due to skill होगा इस setting को यहाँ पर आप जादू setting है जिसका भी mobile hang करता ना तो यह जादू setting को on कर देंगे ना तो आपका mobile बिलकुल smooth और काफी ज्यादा speed चलने लगेगा और यह मैं नहीं कर आप खुद try करके देखना क्योंकि जब भी मेरा mobile lag करता है hang करता है जब भी गेम खिलता हो ना तो काफी ज्यादा lag करने लगता है लेकिन यह setting को on करने से मेरा mobile काफी ज्यादा fast हो जाता है hang नहीं करता है जरूर try करना ठीक है तो यह था setting जो मैंने आपको बता दिया चलि मैं आपको बता दे तो पांच नमर का setting के बारे में जो काफी ultimate setting है जो आपके यह जो साथ बढ़ जो दबाय है ना जो डब पोडसिउस यहां पर होगा इस्पे क्लीक कर देना होगा से क्या और दोस्तों इससे ब्हुत ही फा особенно आपकी बैटरी को ले कर गया है और आपके phone के अंदर कुछ न कुछ percentage वो लेता रहता है तो आप क्या कर सकते हैं कि इसके अंदर जो no background process होता ना उस आप उसे limit कर देते हैं यहाँ पे जैसे कि no background process होगा limit कर देंगे तो वो mobile जो है आप use नहीं करेंगे फिर भी वो नहीं लेगा आपका battery जो 100% का 100% ही रहेगा तो इससे आप अपने mobile की battery को increase कर सकते हैं कि साथ ही साथ यहाँ पर बात करेंगे चेन नमर का setting के बारे में और दोस्तों सच बाता रहा है यह जो चेन नमर का setting ना बिलकुल कमाल के है और जो last setting बता होगा ना वो internet को लेकर के जिया जरू देखके जाना तो यहाँ पे 26 नमर क जिसके पास उतना पैसा नहीं होता जो 32GB, 64GB, 108GB mobile storage कर सके क्योंकि महंगे phone होते हैं लेकिन कुछ ऐसे बंदे होते हैं जो budget smart phone खरते हैं जिसके mobile में 8GB होता है या 16GB होता है तो वो ज्यादा store नहीं कर पाती क्योंकि ज्यादा movie रखेगा या video रखेगा तो mobile full हो जाता है और game store करके नहीं रखेंगे तो आप उसके लिए बहुत ज़्यादा smart तरीका अगर आपके mobile के अंदे expandable memory card लगाते हैं SD card लगाते हैं तो इस setting को on करने से ही होगा कि जो भी बड़ा सा बड़ा game download करेंगे जो भी बड़ा सा बड़ा कोई file download करेंगे तो direct आपके mobile के SD card में होगा वो move हो जाएगा data और आपका जो इंटरले जो story जाना वो फिरी होगा जिससे आपका mobile lag भी नहीं करेगा hang भी नहीं करेगा और आप बिंदास जो ना बड़ा सा बड़ा game को आप download करके रख सकते हैं तो यह setting मुझे काफी जवर्दस लगा चले बात करेंगे हैं last और जबबरदस और ultimate खूफिया setting के बारे में और दोस्तों यह जो setting है इंटरनेट को ले करके और दोस्तों यह जो internet setting का क्या काम है मैं आपको बता देता हूं तो सबसे पहले उपर जाना होगा उपर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं mobile data always active होगा जिया यह setting को मैंने यहाँ on के रखा हूं तो यह आपको on करके इसलिए रखना होगा और इससे क्या फायदे होंगे मैं आपको बता देता हूं दोस्तों यह दि आप android phone चलाते हैं और कभी न कभी आपके घर में तो wifi तो लगा ही होगा ठीक है और जैसे आप wifi से आप कोई भी चीट डॉनलोड करते हैं कुछ भी डॉनलोड करते हैं बड़ा सा बड़ा फाइल को डॉनलोड करते हैं wifi से और कभी कभी क्या होता है कि आपके घर के अंदर जो light मतलब की कट जाता है ठीक है light कर जाएगा तो wifi भी बंद होगा तो जो आपने पहले से डॉनलोड होगा जैसे wifi से 20% आपने डॉनलोड ह है वो on रहेगा और on तो रहेगा लेकिन जो Wi-Fi यूज़ करेंगे ना तो जैसे वो Wi-Fi बंद होगा तो तुरंत वो जो आपका cellular data वो connect हो जागा जिससे कि आपका जो बीस परसंट पहले ओल्डी वाइफा से डो ना वह फेल्ड नहीं होगा आपका किमती समय भी बचया और आपका data भी बचया जियाँ तो यह तो तुरंत मतलब कॉट हो जाएगा आपको मतलब फेल्ड नहीं होगा तो यह मुझे काफी जबर्दस सेटिंग लगा ultimate सेटिंग लगा और इस सेटिंग को आप यूज कर सकते हैं जैसे यहां पर लिखा वाइफाइज एक्टिबिटी फोड यहां पर फास्ट नेटबर सुइचिंग तो यह आपका फास्ट नेटबर सुइच कर देगा मतलए कि जबी भी सेलोडेटा हो या आपका नहीं होगा जियां तो यही तक कुछ सेटिंग जो साथ ऐसे जबर्दस खतरनाग सेटिंग चुपा हुआ था जो साथ बर दबाने से यह जो डबल पर ऑप्शन के अंदर चुपा हुआ था जिसके बार में आप लोग नहीं जानते थे जियां तो उमिद करता हूं कि आप ल